हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नितेश और आप सबको YT ABHISHEK TACTICAL के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग class_12 का computerScience का chapter number 1 review of C++ में topic number 1 introduction of C++ को देखेंगे, जिसमें आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि टोकन किसे कहते हैं। तो टोकन को समझने से पहले इसका थोड़ा सा इंपॉर्टेंस बता दें कि आपके ट्वेल्थ के फाइनल एग्जाम में टोकन से 4 से 5 नंबर प्रत्येक साल पूछता है, जिसमें एक 3 मार्क्स का सब्जेक्टिव रिटेन क्वेश्चन फिक्स रहता है। इसलिए आप लोगों से काइंडली रिक्वेस्ट है कि वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग हेडिंग लगाते हैं कि टोकन, टोकन किसे कहते हैं। तो टोकन को समझने से पहले एक बात और हम आपको बता दें कि अगर आप नोट्स को यहाँ से लिखना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके साथ में लिखते चले आ, तो फिर डिस्क्रिप्शन में हमारा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, वहाँ से हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर ले, जहाँ आपको पीडीएफ में नोट्स मिल जाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि टोकन किसे कहते हैं। तो कहता है कि the smallest individual unit in a program is known as token. क्या कहता है कि प्रोग्राम का सबसे छोटा पार्ट, इकाई को हम लोग टोकन कहते हैं। इसको और थोड़ा सा समझें तो ऐसे समझ सकते हैं कि जब हम लोग प्रोग्राम को बनाते हैं, क्रिएट करते हैं, तो उसमें जो हम लोग लैंग्वेज, भाषा को यूज करते हैं, तो उसमें जो सबसे छोटा इकाई होता है उसे ही हम लोग टोकन कहते हैं। तो इसको याद रखिए, एमसीक्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि the smallest individual unit in a program is known as token, कि प्रोग्राम के सबसे छोटे से इकाई को हम लोग टोकन कहते हैं। आगे कहता है कि it is also known as lexical unit, कि टोकन को हम लोग लेक्सिकल यूनिट के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? लेक्सिकल यूनिट से। आगे कहता है कि टाइप्स ऑफ टोकन, कि टोकन का प्रकार, टोकन कितने प्रकार का होता है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि टोकन कितने प्रकार का होता है। तो कहता है कि there are 5 types of token, कि जो हमारा टोकन है वो 5 प्रकार का होता है। तो पहला टाइप है कीवर्ड्स, दूसरा हमारा है आइडेंटिफायर्स। अभी बस नाम को सुनते जाइए, आगे हम लोग पूरा फुल डिटेल में डिस्कस करेंगे कि ये सब क्या होता है। फिर तीसरा टाइप हमारा है लिटरल्स, चौथा हमारा है पंचुएटर, फिर पांचवा जो है वो है ऑपरेटर। जो हमारा पांचवा टाइप है ऑपरेटर। इस प्रकार से जो हमारा कीवर्ड है उसका टोटल 5 टाइप्स है। पहला है कीवर्ड्स, दूसरा है आइडेंटिफायर्स, तीसरा है लिटरल्स, चौथा है पंचुएटर और पांचवा है ऑपरेटर। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पहला का हेडिंग लगाते हैं कि कीवर्ड्स किसे कहते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट कहता है कि keyword is a reserve word, कि कीवर्ड जो है वो एक रिजर्व वर्ड है। अब रिजर्व वर्ड क्या होता है? तो जैसे हम लोग बस में ट्रैवल करते हैं तो बस में जो सीट होता है, तो जो कंडक्टर होता है बस का, वो क्या कहता है कि ये जो सीट है वो पहले से रिजर्व है, यानी पहले से बुक है। इसी प्रकार से जो हमारा कीवर्ड है उसका जो मीनिंग होता है वो प-, प्रोग्राम में पहले से ही रिजर्व होता है, बुक होता है। इसीलिए कह रहा है कि कीवर्ड जो है वो एक प्रकार का रिजर्व वर्ड है। अगला पॉइंट नंबर 2 में कहता है कि keyword is a special meaning, कि जो हमारा कीवर्ड है उसका एक स्पेशल मीनिंग होता है प्रोग्राम में। अगला पॉइंट कहता है कि keyword is a pre defined word, कि जो हमारा कीवर्ड है वो प्री डिफाइन है। अब प्री डिफाइन का मतलब होता है पहले से डिफाइन है, यानी जो कीवर्ड का मीनिंग होता है वो प्रोग्राम में पहले से ही डिफाइन होता है। जिस प्रकार से अगर हम आपको बोलें कि हेलो, तो हेलो का मतलब आप क्या समझेंगे कि सुनो।
तो जिस प्रकार से हेलो, हेलो का जो मीनिंग है वो आपके दिमाग में पहले से डिफाइन है, उसी प्रकार से जो हमारा कीवर्ड होता है उसका जो मीनिंग होता है वो प्रोग्राम में पहले से ही डिफाइन होता है। इसलिए कहता है कि keyword is a pre defined word. अगला पॉइंट कहता है कि कीवर्ड कंटेन ओनली लेटर, कि जो कीवर्ड होता है वो सिर्फ लेटर को कंटेन करता है, रखता है। यानी कीवर्ड अगर आपको बोल दें कि सिंबल, ये जो हम लोग ओम, ओम का सिंबल है, तो ये इस कीवर्ड नहीं हो सकता है, क्योंकि कीवर्ड जो है वो सिर्फ लेटर ही रखता है, कोई सिंबल नहीं रखता है। अगला पॉइंट नंबर, अगला पॉइंट कहता है कि keyword always written in a small letter, कि जो हमारा कीवर्ड होता है वो हमेशा स्मॉल लेटर में लिखा जाता है। कीवर्ड को कभी भी कैपिटल लेटर में नहीं लिखा जाता है। कीवर्ड जो हमारा होता है उसको हमेशा स्मॉल लेटर में लिखा जाता है। अगला पॉइंट कहता है कि in C plus plus there are 95 keywords are present, कि जो हमारा C++ होता है उसमें टोटल 95% कीवर्ड ही यूज होता है। अब हम लोग देखेंगे कि some name of keywords are, कि कीवर्ड्स का कुछ नाम। तो सबसे पहला हमारा इंट, इंट जो है वो एक प्रकार का कीवर्ड होता है। फिर हमारा है फ्लोट, फ्लोट भी कीवर्ड है। फिर हमारा है केयर, केयर भी एक प्रकार का कीवर्ड होता है। फिर हमारा इफ, इफ भी कीवर्ड है। फिर इल्स है, फिर वॉइड है, फिर स्विच है, फिर केस है, फिर डिफ़ॉल्ट है, उसके बाद फिर फोर है, फिर डू है, उसके बाद पब्लिक है, प्राइवेट है, स्टैटिक्स है, उसके बाद फिर हमारा है लॉन्ग है, उसके बाद डबल है, उसके बाद स्विच है, ब्रेक है, कंटिन्यू है, डू है, क्लास है, स्ट्रक्ट है, स्टैटिक है, इनलाइन है और प्रोटेक्टेड है। तो इस प्रकार से जितना भी हम लोग देखें ये सब जो है वो कीवर्ड है। अगर ये सब याद रहता है तो ठीक है, नहीं याद रहता है तो कोई बात नहीं। तो ये जो हमारा था वो हमारा कीवर्ड था। अब हम लोग टोकन का दूसरा टाइप समझेंगे कि आइडेंटिफायर्स किसे कहते हैं। तो अगर हम लोग आइडेंटिफायर्स का इसका नाम को तोड़ने का प्रयास करें तो आइडेंटिफायर्स यानी आइडेंटिफाई, और आइडेंटिफाई का मतलब लोग समझते हैं कि पहचान करना। तो हम लोग कह सकते हैं कि किसी भी टर्म का पहचान को बताने वाले को ही हम लोग आइडेंटिफायर्स कह सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम मान लेते हैं कि x बराबर 10, अब यहाँ पे जो हमारा x है वो 10 के बराबर है, तो हम क्या कह सकते हैं कि जो हमारा x है वो आइडेंटिफाई कर रहा है कि x जो है वो 10 के बराबर है, तो यहाँ पे हम x को आइडेंटिफायर कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पहला पॉइंट समझते हैं। तो कहता है कि identifier is just like a variable, कि जो हमारा आइडेंटिफायर है वो एक प्रकार का वेरिएबल है। वेरिएबल आने जिसका वैल्यू जो है वो फिक्स नहीं होता है, उसको हम लोग वेरिएबल कहते हैं। फिर अगला पॉइंट कहता है कि identifier is not a reserve word. हम लोग पीछे कीवर्ड में पढ़े थे कि कीवर्ड जो है वो एक प्रकार का रिजर्व वर्ड है, लेकिन यहाँ जो आइडेंटिफायर्स है वो कह रहा है कि आइडेंटिफायर जो है वो रिजर्व वर्ड नहीं है, यानी आइडेंटिफायर का जो मीनिंग है वो प्रोग्राम में पहले से रिजर्व नहीं है, फिक्स नहीं है। फिर अगला पॉइंट कहता है कि identifier is an user define, कि आइडेंटिफायर जो है वो यूजर डिफाइन है। यूजर डिफाइन का मतलब हम लोग, जो हम लोग के द्वारा डिफाइन किया गया हो, हम लोग के द्वारा क्रिएट किया गया हो।
फिर अगला पॉइंट कहता है कि identifier is contain letter symbol digit that is underscore, कि जो हमारा आइडेंटिफायर होता है वो अपने अंदर लेटर को भी कंटेन करता है, सिंबल को भी कंटेन करता है और डिजिट, और जो हमारा अंडर स्कोर या अंडर स्कोर जो है वो एक प्रकार का सिंबल है, ये जो है उसको हम लोग अंडर स्कोर कहते हैं, इसको हम लोग अंडर स्कोर कहते हैं। फिर अगला पॉइंट कहता है कि identifier always start with letter, कि जो हमारा आइडेंटिफायर है वो हमेशा लेटर से ही स्टार्ट होता है। जैसे यहाँ पे ए बी सी हो गया, एक्स वाई जेड हो गया, पी क्यू आर हो गया, यानी ये से जेड के बीच में कुछ भी हो सकता है, यानी जो हमारा आइडेंटिफायर है वो हमेशा लेटर से ही स्टार्ट होगा। फिर अगला पॉइंट कहता है कि identifier written in upper case and lower case letter, कि जो हमारा आइडेंटिफायर होता है उसको हम लोग अपर केस, अपर केस का मतलब होता है कि कैपिटल अक्षर, जैसे यहाँ पे ए बी सी हो गया, एक्स वाई जेड हो गया, यानी कैपिटल में। उसके बाद कह रहा है लोअर केस, लोअर केस का मतलब होता है कि स्मॉल लेटर, जैसे पी क्यू हो गया, आर हो गया, स्मॉल लेटर, स्मॉल लेटर को हम लोग लोअर केस कहते हैं। तो इसीलिए कहता है कि आइडेंटिफायर जो है वो हमेशा लिखा जाता है, कैपिटल अक्षर में भी लिखा जाता है और स्मॉल अक्षर में भी लिखा जाता है। फॉर एग्जांपल यहाँ अगर देखें तो कह रहा है कि A B C one two three, तो हम लोग ऊपर में देखें कि जो हमारा आइडेंटिफायर है वो हमेशा लेटर से स्टार्ट होता है, तो यहाँ पे लेटर से स्टार्ट हुआ। उसके बाद हम लोग देखें कि जो हमारा आइडेंटिफायर है वो अपने अंदर लेटर, सिंबल, डिजिट कुछ भी रख सकता है, तो यहाँ पे डिजिट भी है, तो यानी A B C one two three यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। ए बी सी की जगह एक्स वाई जेड भी हो सकता है, पी क्यू आर यानी ए से लेकर जेड के बीच में कुछ भी हो सकता है, फिर वन टू थ्री की जगह भी कुछ हो सकता है, फोर फाइव सिक्स यानी वन से लेकर हंड्रेड के बीच में कुछ भी हो सकता है। उसके बाद अगला कहता है एग्जाम्पल में कि अंडर स्कोर, हम लोग पढ़ें कि जो हमारा आइडेंटिफायर होता है वो अपने अंदर अंडर स्कोर को भी कंटेन करता है, तो यहाँ पे अंडर स्कोर से स्टार्ट हुआ, फिर ए बी सी, फिर वन टू, यहाँ ए बी सी की जगह कुछ भी हो सकता है, वन टू की जगह भी कुछ भी हो सकता है। फिर अगला एग्जाम्पल कहता है एक्स वाई, फिर यहाँ रोल नंबर कहता है, यहाँ रोल नंबर की जगह कुछ भी हो सकता है, आपका नाम भी हो सकता है, यानी ए से लेकर जेड के बीच में कुछ भी हो सकता है, लेटर भी हो सकता है, सिम्बॉल भी हो सकता है, डिजिट भी हो सकता है। अब हम लोग टोकन का तीसरा टाइप देखेंगे, लिटरल्स। तो कहता है कि literals offer that is never change the value during the program run, कि जो हमारा लिटरल्स होता है उसका वैल्यू जो होता है वो कभी चेंज नहीं करता है ड्यूरिंग द प्रोग्राम रन। जब हमारा प्रोग्राम रन कर रहा होता है उस समय जो लिटरल्स का वैल्यू होता है वो चेंज नहीं करता है, यानी फिक्स होता है। आगे कहता है it is also known as constant, कि इसको हम लोग कांस्टेंट के नाम से भी जानते हैं। कांस्टेंट हम लोग उसको कहते हैं जिसका वैल्यू कभी चेंज ना करे, यानी फिक्स रहे। आगे हम लोग देखेंगे कि टाइप्स ऑफ लिटरल्स। अब हम लोग लिटरल्स का टाइप्स देखेंगे कि लिटरल्स कितने प्रकार का होता है। तो कहता है कि there are four types of literals, कि जो हमारा लिटरल्स है वो चार प्रकार का होता है। सबसे पहला है इंटीजर कांस्टेंट। इंटीजर कांस्टेंट जो लिटरल का प्रकार है, टाइप्स है। दूसरा फिर हमारा है फ्लोटिंग कांस्टेंट, फिर हमारा तीसरा है कैरेक्टर कांस्टेंट और चौथा हमारा है स्ट्रिंग कांस्टेंट। अब हम लोग एक एक करके समझेंगे कि इंटीजर कांस्टेंट किसे कहते हैं, फिर फ्लोटिंग कांस्टेंट किसे कहते हैं, फिर कैरेक्टर कांस्टेंट किसे कहते हैं, उसके बाद हम समझेंगे कि स्ट्रिंग कांस्टेंट किसे कहते हैं। इसको थोड़ा ध्यान से समझिए और इसका डिफिनेशन को पॉइंट्स को याद रखने का प्रयास करें, क्योंकि यहाँ से एक तीन मार्क्स का सब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके ट्वेल्थ के फाइनल एग्जाम में पूछने का पूरा संभावना बनता है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पहला का हेडिंग लगाते हैं कि इंटीजर कांस्टेंट। तो पहला पॉइंट कहता है कि integer constant is used for display the decimal number, यानी जीरो से लेकर नौ तक। जो हमारा इंटीजर कांस्टेंट होता है उसको हम लोग यूज करते हैं डिस्प्ले कराने के लिए, शो कराने के लिए सिर्फ डेसिमल नंबर को। अब यहाँ डेसिमल नंबर का मतलब ये नहीं कि थ्री पॉइंट फोर, फाइव पॉइंट सिक्स यानी पॉइंट वाला नंबर नहीं। कंप्यूटर सिस्टम में डेसिमल नंबर का मतलब होता है जीरो से लेकर नौ तक। तो जो हमारा इंटीजर कांस्टेंट होता है उसको हम लोग यूज करते हैं सिर्फ जीरो से लेकर नौ तक के ही नंबर को डिस्प्ले कराने के लिए, शो कराने के लिए। फिर अगला पॉइंट कहता है कि integer constant can not understand fractional number, कि जो हमारा इंटीजर कांस्टेंट है वो फ्रैक्शनल नंबर को अंडरस्टैंड नहीं करता है। यानी फ्रैक्शनल नंबर का मतलब हुआ जैसे तीन बट्टा चार, पाँच बट्टा छः, यानी जो फ्रैक्शन में होता है वैसे नंबर को इंटीजर कांस्टेंट अंडरस्टैंड नहीं करता है। अगला पॉइंट कहता है कि the short name of integer constant is int. जो इंटीजर कांस्टेंट होता है उसका जो शॉर्ट नेम है, छोटा नाम है, उसको हम लोग इंट कहते हैं, आई एन टी। फिर अगला पॉइंट कहता है कि the size of integer constant is two byte, कि जो इंटीजर कांस्टेंट है उसका जो साइज है वो दो बाइट है। फिर अगला पॉइंट कहता है कि the range of integer constant, range range का मतलब क्या होता है कि कहाँ तक इंटीजर कांस्टेंट जो है वो वर्क कर सकता है, काम कर सकता है। तो वही कह रहा है कि the range of integer constant is minus बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से प्लस बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक। जो हमारा इंटीजर कांस्टेंट है वो माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से लेकर प्लस बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ तक वर्क कर सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अब हम लोग एग्जाम्पल में माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से लेकर प्लस बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ के बीच में कुछ भी नंबर ले सकते हैं। जैसे हम दस ले लिए तो दस जो वो माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से लेकर प्लस बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ के बीच में आता है। फिर पाँच सौ पच्चीस ले लिए, फिर माइनस पैंतीस ले लिए, पंद्रह हज़ार ले लिए, यानी इन ये जो हमारा है माइनस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ से लेकर प्लस बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ, इसके बीच में हम कुछ भी नंबर ले सकते हैं, उसको हम लोग इंटीजर कांस्टेंट कह सकते हैं। अब हम लोग लिटरल्स का दूसरा टाइप समझेंगे कि फ्लोटिंग कांस्टेंट किसे कहते हैं। तो पहला पॉइंट कहता है कि floating constant is used for display the both number that is decimal number and fractional number. कि जो हमारा फ्लोटिंग कांस्टेंट है उसको हम लोग यूज करते हैं दोनों नंबर को डिस्प्ले कराने के लिए, यानी डेसिमल नंबर को भी और फ्रैक्शनल नंबर को। यानी डेसिमल नंबर का मतलब जीरो से लेके नौ तक के नंबर को भी डिस्प्ले कराने के लिए हम लोग फ्लोटिंग कांस्टेंट का यूज करते हैं। और फ्रैक्शनल नंबर का मतलब होता है कि मान लीजिए थ्री बटा फोर हो गया, फाइव बट्टा सिक्स हो गया, यानी थ्री पॉइंट सेवन हो गया, यानी पॉइंट वाला नंबर, फ्रैक्शन वाला नंबर को भी डिस्प्ले कराने के लिए हम लोग फ्लोटिंग कांस्टेंट का यूज करते हैं। फिर अगला पॉइंट कहता है कि floating constant is also known as real constant, कि फ्लोटिंग कांस्टेंट को हम लोग रियल कांस्टेंट के भी नाम से जानते हैं। फिर अगला पॉइंट कहता है कि the short name of floating constant is float, कि जो हमारा फ्लोटिंग कांस्टेंट है उसका जो शॉर्ट नेम है, छोटा नाम है, उसको हम लोग फ्लोट कहते हैं, एफ एल ओ ए टी। फिर अगला पॉइंट कहता है the size of floating constant is four byte, कि जो हमारा फ्लोटिंग कांस्टेंट है उसका जो साइज है वो फोर बाइट है। हम लोग पीछे पढ़े थे कि जो हमारा इंटीजर कांस्टेंट होता है उसका जो साइज होता है वो दो बाइट है, लेकिन जो हमारा फ्लोटिंग कांस्टेंट है उसका जो साइज है वो है फोर बाइट। फिर हम लोग अगला पॉइंट देखेंगे तो कहता है कि the range of floating constant is three point four into, जो हमारा कंप्यूटर सिस्टम है उसमें इनटू इसको नहीं कहते हैं, कंप्यूटर सिस्टम में इनटू का मतलब होता है स्टार। तो वही कह रहा है कि थ्री पॉइंट फोर इंटू टेन का पावर माइनस थर्टी एट से लेके plus three point four into ten का पावर थर्टी एट माइनस वन, जो हमारा फ्लोटिंग कांस्टेंट का रेंज होता है वो plus three point four into ten का पावर माइनस अड़तीस से लेके plus three point four into ten का पावर अड़तीस माइनस वन के बीच में होता है। अब हम लोग जो हमारा फ्लोटिंग कांस्टेंट है उसका हम लोग एग्जाम्पल देखेंगे। तो एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे ले लिए दस, three point one five, minus seven, three point five six. जो हमारा फ्लोटिंग कांस्टेंट है उसका हम लोग रेंज पढ़े, रेंज कितना होता है थ्री पॉइंट फोर इंटू टेन का पावर माइनस अड़तीस से लेके plus three point four into ten का पावर अड़तीस माइनस वन। अब उसके बीच में हम कुछ भी नंबर ले सकते हैं, जैसे यहाँ पे ले लिए दस ले लिए, थ्री पॉइंट वन फाइव ले लिए, फिर minus seven three point five six ले लिए। यानी हम लोग क्या पढ़ें कि जो फ्लोटिंग कांस्टेंट है उसको हम लोग डेसिमल नंबर और फ्रैक्शनल नंबर, तो यहाँ पे डेसिमल नंबर भी है, फ्रैक्शनल नंबर भी है, दोनों नंबर को जो है वो डिस्प्ले करा रहे हैं। अब हम लोग लिटरल्स का तीसरा टाइप समझेंगे कि कैरेक्टर कांस्टेंट किसे कहते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट कहता है कि character constant is used for display the single letter और कैरेक्टर, कि जो हमारा कैरेक्टर कांस्टेंट है उसको हम लोग यूज करते हैं डिस्प्ले कराने के लिए सिंगल लेटर और कैरेक्टर को। अब यहाँ सिंगल लेटर का मतलब जैसे ये हो गया, बी हो गया, सी हो गया, यानी ये से लेकर जेड के बीच में कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो सिंगल लेटर ही होना चाहिए। फिर अगला पॉइंट कहता है कि character constant written in a single quotes. अब यह क्वार्ट्स का मतलब होता है कि सिंगल इन्वर्टेड कोमा। तो वही कह रहा है कि जो हमारा कैरेक्टर कांस्टेंट है उसको हम लोग लिखते हैं सिंगल क्वार्ट्स में। फिर अगला पॉइंट कहता है कि the short name of character constant is char. जो हमारा कैरेक्टर कांस्टेंट है उसका जो शॉर्ट नेम है, छोटा नाम है, उसको हम लोग केयर कहते हैं, सी एच ए आर। फिर अगला पॉइंट कहता है कि the size of character constant is one byte, कि जो हमारा कैरेक्टर कांस्टेंट है उसका जो साइज होता है वो वन बाइट होता है। फिर अगला पॉइंट कहता है कि the range of character constant is minus एक सौ अट्ठाईस से लेके प्लस एक सौ सत्ताईस, कि जो हमारा कैरेक्टर कांस्टेंट है उसका जो रेंज होता है वो माइनस एक सौ अट्ठाईस से लेके प्लस एक सौ सत्ताईस तक होता है। अब हम लोग फॉर एग्जांपल यहाँ पे एग्जांपल लेते हैं, तो हम लोग कैरेक्टर कांस्टेंट में क्या पढ़ें कि जो कैरेक्टर कांस्टेंट है उसको हम लोग यूज करते हैं डिस्प्ले कराने के लिए सिंगल लेटर। अब यहाँ पे जितना भी है सिंगल लेटर है, और हम लोग क्या पढ़ें कि सिंगल क्वार्ट्स में उसको लिखते हैं, तो क्वार्ट्स का मतलब सिंगल इन्वर्टेड कोमा। अब यहाँ पे सिंगल लेटर ले लिए, उसको सिंगल इन्वर्टेड कोमा में हम लोग लिख दिए। जैसे यहाँ पे ए है, फिर पी है, फिर एस है, और वो जो है वो सिंगल इन्वर्टेड कोमा में लिखा हुआ है। हम लोग को क्या ध्यान देना कि अगर सिंगल इन्वर्टेड कोमा में लिखा हुआ रहेगा तो हम लोग को समझ आना कि ये जो है वो कैरेक्टर कांस्टेंट है। अब हम लोग देखेंगे कि some special character constant are, कि कुछ स्पेशल कैरेक्टर कांस्टेंट को हम लोग देखेंगे जो आपके फाइनल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ से एमसीक्यू जो है वो इम्पोर्टेंट होता है। अब हम लोग यहाँ पे कुछ स्पेशल कैरेक्टर कांस्टेंट समझेंगे जो आपके फाइनल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ से एमसीक्यू जो है वो बनने का पूरा संभावना बनता है। तो एक साइड हम यहाँ पे कैरेक्टर ले लिए और एक साइड जो है वो उसका मीनिंग ले लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे है स्लैश ए, अगर इस प्रकार से रहा तो इसको हम लोग स्लैश ए कहेंगे, और इसका जो मीनिंग होता है वो होता है अलर्ट बेल, या इसको ऑडिटेबल बेल भी कहते हैं। फिर अगला जो है वो है स्लैश बी, इसका जो मीनिंग होता है इसका क्या होता है बैक स्पेस। फिर अगला जो है वो स्लैश एफ है, इसका जो मीनिंग होता है वो होता है फॉर्म फीड। फिर अगला जो है वो हमारा है स्लैश आर, इसका जो मीनिंग होता है वो होता है करेज रिटर्न। फिर अगला हमारा है स्लैश एन, इसका जो मीनिंग होता है वो होता है न्यू लाइन। फिर अगला जो होता है वो हमारा स्लैश टी, इसका जो काम होता है वो होता है हॉरिजॉन्टल टैब। फिर अगला जो हमारा है वो हमारा है स्लैश भी, इसका जो काम होता है वो होता है वर्टिकल टैब के लिए। फिर हमारा है स्लैश ओ, इसका जो काम है वो नल कैरेक्टर का होता है। अब लिटरल्स का हम लोग लास्ट टाइप समझेंगे जो हमारा है स्ट्रिंग कांस्टेंट। तो पहला पॉइंट कहता है कि string constant is used for display the multiple letter और कैरेक्टर, कि जो हमारा स्ट्रिंग कांस्टेंट होता है उसको हम लोग यूज करते हैं डिस्प्ले कराने के लिए, शो कराने के लिए मल्टीपल लेटर यानी एक से ज़्यादा अक्षर यानी एक से ज़्यादा लेटर को डिस्प्ले कराने के लिए हम लोग स्ट्रिंग कांस्टेंट का यूज करते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं ए बी सी, तो यहाँ पे एक से ज़्यादा अक्षर है, लेटर्स है, तो उसी टाइप के लेटर्स को हम लोग डिस्प्ले कराने के लिए स्ट्रिंग कांस्टेंट का यूज करते हैं। अगला पॉइंट कहता है कि string constant written in double quotes, कि जो हमारा स्ट्रिंग कांस्टेंट है उसको हम लोग डबल क्वार्ट्स में लिखते हैं। अब यहाँ डबल क्वार्ट्स का मतलब हुआ डबल इन्वर्टेड कॉमा, कि स्ट्रिंग कांस्टेंट यानी जितना भी हम लोग स्ट्रिंग कांस्टेंट में लेटर्स लिखेंगे, मल्टीपल लेटर्स लिखेंगे, उसको हम लोग डबल क्वार्ट्स में लिखेंगे। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे यहाँ पे ले लिए ए बी सी, तो यहाँ पे मल्टीपल लेटर्स हो गया। अब इसको हम लोग डबल क्वार्ट्स यानी डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिखेंगे, तो अगर इस तरह लिखा हुआ रहा तो उसको हम लोग समझ जाएंगे कि ये जो है वो स्ट्रिंग कांस्टेंट है। फिर अगला पॉइंट कहता है कि the size of string constant is one byte for each character, कि जो हमारा स्ट्रिंग कांस्टेंट का जो साइज होता है वो एक बाइट होता है फॉर ईच कैरेक्टर, यानी प्रत्येक लेटर के लिए, प्रत्येक कैरेक्टर के लिए। जैसे यहाँ पे एग्जांपल हम ले लिए ए बी सी, तो यहाँ पे जितना भी कैरेक्टर रहेगा, लेटर रहेगा, उस सभी का एक एक बाइट जो है वो इसका साइज होगा। जैसे यहाँ पे टोटल तीन ठो कैरेक्टर है, तीन ठो लेटर है ए बी सी, तो इसका जो साइज होगा वो तीन बाइट होगा। यहाँ पे कह रहा है कि एक बाइट जो है वो ईच कैरेक्टर यानी प्रत्येक कैरेक्टर के लिए होगा। तो यहाँ पे तीन कैरेक्टर है तो इसका जो साइज होगा वो तीन बाइट होगा। फिर आगे कहता है कि it contain one extra byte for a null character, कि जो स्ट्रिंग कांस्टेंट है वो वन एक्स्ट्रा बाइट जो है वो रखता है फॉर अ नल कैरेक्टर के लिए। जैसे यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं, तो एग्जांपल में जैसे यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे यहाँ पे हैप्पी, तो हैप्पी जो एक से ज़्यादा कैरेक्टर है और उसको डबल क्वार्ट्स यानी डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिखा गया है, तो इसको हम लोग स्ट्रिंग कांस्टेंट कर देंगे। जैसे यहाँ पे नेम है, तो नेम भी एक से ज़्यादा कैरेक्टर है, उसको डबल इन्वर्टेड कॉमा यानी डबल क्वार्ट्स में लिखा गया है, तो उसको भी हम लोग स्ट्रिंग कांस्टेंट कर देंगे। फिर यहाँ पे अगला जो है वो क्वेश्चन कर रहा है कि find the size of the terms, कि ये जो टर्म्स दिया हुआ है इसका साइज को ज्ञात करें, फाइंड करें। तो सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन नंबर वन देखेंगे। तो सबसे पहले क्या देखेंगे कि यहाँ पे जो हमारा ये लिखा हुआ है वो सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में, तो हम लोग ऊपर में पढ़े थे अगर सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में रहेगा तो उसको हम लोग कैरेक्टर कांस्टेंट कहेंगे, और कैरेक्टर कांस्टेंट का जो साइज होता है वो वन बाइट होता है, इसलिए इसका जो साइज होगा वो कितना हो जाएगा, वन बाइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर टू का आता है कि फाइंड द साइज, तो यहाँ पे ये दे दिया हुआ है और डबल इन्वर्टेड कॉमा यानी डबल क्वार्ट्स है। अब इसका साइज पूछ रहा है, तो हम लोग पढ़ें कि स्ट्रिंग कांस्टेंट जो है वो उसका जो साइज होता है वो वन बाइट होता है फॉर ईच कैरेक्टर यानी प्रत्येक अक्षर के लिए। तो यहाँ पे एक अक्षर है तो इसका जो बाइट होगा वो वन बाइट होगा। अब यहाँ पे एक बाइट और जुड़ेगा फॉर अ नल कैरेक्टर, यानी एक बाइट जो है वो और जुड़ जाएगा, तो इसका जो टोटल साइज होगा वो दो बाइट होगा, इसलिए इसका जो साइज होगा वो दो बाइट होगा। अब इसको सिंपली कैसे निकालेंगे, तो हम लोग को क्या देखना है कि अगर डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जितना भी अक्षर रहेगा उससे हम लोग को एक बढ़ा के लिखना है। जैसे यहाँ पे देखें तो यहाँ पे एक अक्षर है तो एक अक्षर के लिए एक बाइट होना चाहिए, लेकिन एक हम लोग को बढ़ा के लिखना है फॉर अ नल कैरेक्टर, इसलिए इसका जो साइज होगा वो दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन में अगर हम लोग थ्री देखें तो थ्री में है डबल इन्वर्टेड कॉमा यानी स्ट्रिंग कांस्टेंट, और यहाँ पे लिखा हुआ जे ए सी जैक, तो जैक में टोटल तीन अक्षर है, फिर ए दी ग्रेट है यानी एक अक्षर और हो गया, फिर दो हज़ार तेईस है यानी चार अक्षर और हो गया, फिर यहाँ पे स्लैश बी, या स्लैश बी का मतलब एक ही अक्षर होता है तो एक हो गया, यानी टोटल जो हमारा अक्षर हो गया वो नौ अक्षर हो गया। तो इसका जो साइज होगा वो हो जाएगा दस, यानी हम लोग को एक बढ़ा के लिखना है। जब भी स्ट्रिंग कांस्टेंट आ जाएगा तो वहाँ पे साइज जो है जितना अच्छा रहेगा उससे हम लोग को एक बढ़ा के लिखना है, इसलिए इसका जो साइज होगा वो हो जाएगा दस बाइट। तो इसे यहाँ पे लिख देते हैं दस बाइट, और इसका जो साइज हो जाएगा दो बाइट, क्योंकि यहाँ पे एक कैरेक्टर है और एक हम लोग को बढ़ा के लिखना है, तो यहाँ पे हो जाएगा दो बाइट और इसका एक बाइट हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर मन करे तो चैनल को subscribe कर लीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।